हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? मैं THE HINDU VOCABULARY लेकर आई हूँ और सारे ही VOCABULARY बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको न्यूज़पेपर जब पढ़ते होंगे तो आपको ये दिखेगा ही दिखेगा, तो इसे नोट ज़रूर करिएगा, याद ज़रूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला है प्रिजुडिस। ये बहुत बार सुनने को मिलता है, एडजेक्टिव है ये। प्रिजुडिस मतलब होता है showing an unreasonable dislike for something और समवन। जब हम किसी को अननेसेसरीली ही डिसलाइक शो करते हैं किसी के लिए, उसे हम प्रिजुडिस कहते हैं। ज़्यादातर पॉलिटिकल न्यूज़ में अगर आप पढ़ेंगे ये प्रिजुडिस आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा। सेकंड है हैम्पर्ड। हम लोग हैम्पर्ड बहुत बार यूज़ भी करते हैं कि उसकी वजह से मेरा काम हैम्पर हो रहा है या इतना स्ट्रेस है कि वर्क हैम्पर हो रहा है। तो हैम्पर्ड मतलब होता है to make something difficult, to make something difficult. मैंने वर्ड्स के मीनिंग जो है english में लिखा है क्योंकि जब हम अभी english पढ़ रहे हैं तो मीनिंग अगर english में ही रहे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसलिए मैंने मीनिंग को जो english में ही लिखा है, हिंदी में नहीं लिखा। किसी किसी VOCABULARY में जब ज़रूरत पड़ती है हिंदी लिखने की तो वहाँ लिखूँगी, अभी तो आप लोग english में ही समझिए क्योंकि ज़रूरी है। और नेक्स्ट है इन अ बैड लाइट, ठीक है, ये इडियम है एक। इसका मतलब होता है in a way that makes someone और समथिंग लुक बैड। जब किसी को नीचा दिखाया जाता है उस कंडीशन में हम in a bad light use करते हैं, ठीक है। आर्बिटर, इसमें जो दोनों आर है ना वो साइलेंट में रहता है, तो ये ए के बाद जो आर है ये भी साइलेंट में रहेगा, लास्ट वाला आर भी। तो आर्बिटर ऐसा पढ़ते हैं। इसका मैंने प्रोनाउंसिएशन लिखा हुआ है, आप लोग गूगल भी करके देख सकते हैं इसका प्रोनाउंसिएशन, है ना। इसका मतलब होता है person who settles a dispute, मतलब जो मीडिएटर टाइप का काम करते हैं ना, डिस्प्यूट को शांत कराने की कोशिश करते हैं, उसे हम आर्बिटर कहते हैं। नेक्स्ट है री इन्फोर्स। री इन्फोर्स मतलब होता है टू मेक समथिंग स्ट्रॉन्गर, किसी को स्ट्रॉन्गर करना री इन्फोर्स कहलाता है। इनएविटेबल, इनएविटेबल मतलब होता है certain to happen and unable to be avoided और प्रिवेंटेड, जो चीज़ होना ही है उसे हम इनएविटेबल कहेंगे। इम्पेरेटिव, इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट और अर्जेंट। वोलैटिलिटी, इसका मतलब होता है likely to change suddenly and unexpectedly. Volatility, likely to change sudden and unexpectedly, ठीक है। Volatility, imperative, inevitable, reinforce, arbiter, in a bad light, hampered, prejudice. इसे नोट करिएगा, इसे रट लीजिएगा। Thank you so much.